किसी ने बड़ी कमाल की बात कहिए कि रिष्टे किताब की तरह होती है और गलती एक पन्ने की तरह कभी गलती हो जाए तो एक पन्ना फार देना मगर उस पन्ने के चक्कर में पूरी किताब मत खो देना हाई गाईज मेरा नाम पंकस सोनी गोयल फिलम स्टूडियो से और आप सभी के लिए एक छोटी सी कहानी कहानी उस गरिब परिवार की जो एक छोटा सा परिवार जो सिर्फ तेन लोगों का पती पत्नी और उसकी बच्ची जो आर्थिक तंगी से जूज रहते पती की कहीं नौकरी नहीं लग पा रही थी कि वो वैक्ती इतना परेसान था कि कहीं जॉब मिल जाए एक दिन उसकी छोटी सी बच्ची ने पूछा कि पापा हमारे घर में सब कुछ ठीक कब होगा और वो अपने दोस्तों को देखती अपनी सहेलियों को देखती और वो यही सोचती कि पापा हमारे घर में ही ऐसा क्यूं तो उसके पिता ने उसका होसला बढ़ाते हुए रोज उसे गर से बाहर ले जाते और कहीं दूर पहाड़ दिखा कर कहते कि बेटा वो जो पहाड़ है न वहाँ उपर वाला रहता है उससे तुम प्रातना करो वो हमारी बात सुनेगा वो सब कुछ ठीक कर देगा आगे का पार्ट दिखने के लिए चैनल को लाइक करें और सेर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब जरूर करें